देवी और सज्जनों, आप सभी का स्वागत है। एग्जाम आ रही है पास और मैं Mandhan सर आपके लिए लाया हूं एक बेस्ट सॉल्यूशन। देखिए डियर स्टूडेंट, जो भी मैथ्स के चैप्टर हैं मैं इस वीडियो में सारे डिस्कस करूंगा कि कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, किन टॉपिक्स को आपको प्रिपेयर करना है, ऑल्सो किन को प्रायोरिटी फर्स्ट देखनी है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको पता चल सके कि सारे चैप्टर्स कौन से हैं, उनमें से कौन से टॉपिक्स को प्रायोरिटी देनी है। देखो, आप 14 को अपनी एग्ज़ाम है, उसके पहले हमको सिलेबस को कंप्लीट करना है। आप 2 दिन में भी सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो, ये मेरा दावा ही नहीं, ये मेरा वादा है। बट आपको चाहिए स्ट्रेटजी जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख पा रहे हो मैथमेटिकल लॉजिक, मैट्राइसेस, ट्रिग्नोमेट्री। उसके बाद आता है pair of straight line, vector, 3D line and plane. Vector और 3D हम साथ में ही ले लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद LPP। Part 2 में देखिए क्या क्या है हमारे पास। पार्ट 2 में है derivative, application of derivative, indefinite and definite integration, application of integration, ये तीनों साथ में ही है। इसके बाद डेरिवेटिव इंटीग्रेशन आता है तो differential equation, then probability and then binomial. So चलिए हम सबसे पहले एक एक करके चैप्टर्स को देखते हैं। First of all mathematical logic अगर आपको प्रिपेयर करना है, I would like to tell you one thing, one of the best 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 solution जो मैं आपको दे सकता हूँ वो है 2 our revision video. देखिए दोस्तों, 2 घंटे का एक रिवीजन वीडियो है, वो आपको चेकआउट करना है। आपके मैथमेटिकल लॉजिक के 8 मार्क्स कंफर्म हो जाएंगे। यस डियर स्टूडेंट, ये 8 मार्क्स आपके कंफर्म ही होंगे, बस आपको वीडियो चेकआउट करना है। ऑल्सो डियर स्टूडेंट, क्या आपको पता है अनअकैडमी पे आपके लिए जेई के लिए कोर्सेज लॉन्च कर रखे हैं at a high discount prices. So आइए देखते हैं क्या नया लाया है आपके लिए अनअकैडमी ने। So let's begin. Dear student, अब आप घर बैठे आईआईटी की तैयारी कर सकते हैं with the help of Unacademy courses. देवी और सज्जनों, आप सभी देख पा रहे हो स्क्रीन पे 33% का ह्यूज डिस्काउंट अवेलेबल है आपके लिए। देखिए, इस ऑफर को 6 मार्च तक एक्सटेंड किया है। So if you wish to appear for JEE exam, this is the best score for you. Also मैं आपको बता दूं, 3 मंथ और 6 मंथ के आप सब्सक्रिप्शंस ले सकते हैं जिस पे आपको ह्यूज डिस्काउंट मिल रहा है। देखिए, if you compare with the offline fees, offline आपको एनुअली 2 लाख रुपए तक देना पड़ता है।
और आपको 3 टीचर्स 4 टीचर्स मिलते हैं। ऑनलाइन में आप देख पा रहे हो आपके पास एक सब्जेक्ट के लिए मल्टीपल ऑप्शन है, मतलब आप 5 टीचर भी ले लो टॉप फैकल्टी इंडिया के, तो भी आप सोचो कितना रीजनेबल है। अच्छा, 6 मंथ्स की जो कॉस्ट है आप देख पा रहे हो, it is just 22,000। इतना तो आपका ट्रैवलिंग में पेट्रोल ही लग जाता है। So my personal recommendation is कि आप इस कोर्स से डेफिनेटली फ़ायदा लें। ऑल्सो आपको 10% का जो है एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा with the help of coupon code MANDHAN, MANDHN। दोस्तों, all India mock test series भी होने वाली है फॉर JEE 2022, ठीक है। 2 to 5 PM का ये शेड्यूल रहेगा जिसमें टेस्ट सीरीज होगी। टेस्ट के जो क्वेश्चन होंगे वो JEE level के होंगे। साथ ही साथ 200 लर्नर को अप टू 100% स्कॉलरशिप मिलेगी, which is absolutely fantastic. Also मैं आप सभी को बता दूं कि टेस्ट की एक डिटेल्ड रिपोर्ट भी आपको मिलेगी, ठीक है, आप ताकि पता कर सकें आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है। ऑल्सो वीडियो सॉल्यूशन भी है आपको प्रोवाइड करे जाएंगे। टेस्ट में एनरोल करने की लिंक मैं नीचे कहाँ दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड मैं कर दूंगा। अच्छा, अधिक जानकारी के लिए आप इस हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, which is 8585858585, ठीक है। सो 85 कंटिन्यूअसली है। अच्छा, अगर आपको एनरोल करना है तो आप इस कोड को ज़रूर यूज़ करें, which is MANDHN। दोस्तों, एक और अपडेट आप सभी के लिए, 6 मार्च 11 AM, यानी कि आज JEE की कॉम्बैट सीरीज होने वाली है जिसमें 21 क्वेश्चन रहेंगे और 60 मिनट्स रहेंगे। आप स्कॉलरशिप जीत सकते हैं अप टू 4 करोड़ रुपीस, ठीक है। अब रैंकिंग कैसे रहेंगी, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक को मिलेगी 100% स्कॉलरशिप, ठीक है। 4 to 10 75%, और आप स्क्रीन पे देख ही पा रहे हो, ठीक है। साथ ही साथ मेरिट सर्टिफिकेट भी दिया जाएंगे टॉप 25 रैंकर्स को। मैं आपको बता दूं, आप इस कोड को ज़रूर यूज़ करें और नीचे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। आप टेस्ट को वेबसाइट पे और ऐप पे दोनों पे अपीयर कर सकते हैं। मेरी आपसे पर्सनल सजेशन है कि आप घर बैठे तैयारी कर रहे हो तो इन टेस्ट को ज़रूर अपीयर करें, आपको पता चलेगा कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है। ऑल्सो वीडियो सॉल्यूशन तो आपको मिलने ही वाले हैं ना। सो देर किस बात की, नीचे डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक दे रखी हैं। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, आगे हम मैट्राइसेस को देखते हैं। मैट्राइसेस में आप देखिए, सबसे पहले जो है इनवर्स आपको देखना है, उसके बाद आपको देखना है एडजॉइंट मेथड, ठीक है। सिलेबस में से कुछ कुछ चीज़ें रिड्यूस हुई है तो आपको जाके एक बार ही चेकआउट कर लेना है। उसके बाद आता है अलजेब्रा ऑफ मैट्रिक्स, ये आपको स्टडी कर लेना है। इसके बाद बेसिक क्वेश्चंस ऑन अलजेब्रा, ठीक है, मैंने कंप्लीट रिवीजन वीडियो बनाया है इसके ऊपर, अगर आप चाहते हैं तो मैं उसको फिर से आपके सामने प्रस्तुत कर दूंगा with the link in the description, तो आप उससे चेकआउट कर सकते हो। देखो trigonometric equation, it's all about formulas. Formulas लगाओ, जिंदगी को आसान बनाओ। Principal solution, general solution, sine cosine, projection rule, it's all about formulas. इसमें मैं कंप्लीट रिवीजन वीडियो आपको देने वाला हूं, तो दोस्तों प्लीज़ उसको चेकआउट करिए। ऑल्सो बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो सीईटी में तो है बट बोर्ड्स में नहीं है, तो उन टॉपिक्स को आप ना पढ़ें। और ओवरऑल ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन में अगर मैं आपको बताऊं तो principal solution is the very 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 important, जिसको आपको प्रायोरिटी देनी है। देखिए पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने कंप्लीट रिवीजन लेक्चर बनाया है, क्या आपने चेकआउट करा है वो lecture? Do let me know in the comment section. Pair of straight line में मैंने 2 घंटे का कंप्लीट रिवीजन कराया है। अब मैं टॉपिक क्या ही बताऊं आपको, क्या आपने वो वीडियो चेकआउट करा है? अगर नहीं तो मुझे बताइए, I will provide you link in the description, या फिर नेक्स्ट वीडियो में सारी लिंक शेयर कर दूंगा। देखिए दोस्तों, और आगे हम बढ़ते हैं, वेक्टर 3D line plane. देखिए वेक्टर और 3D पे भी मैं आपको क्लियर कट बता रहा हूं, it will take around 3 hours। अगर आप 1.25x की स्पीड पे चेकआउट करोगे वीडियो को, तो मैंने वो वीडियो बना रखा है, बस आपको उसे देख लेना है, आपका वेक्टर एंड 3D बहुत अमेजिंग हो जाएगा। डियर स्टूडेंट, इस चीज़ का आप ख्याल में रखिए। अभी मैं आपको टॉपिक बता भी दूं, पर मुझे ऐसा लगता है वेक्टर एंड 3D के 8 मार्क्स हैं तो आपको पूरे के पूरे ही मिलने चाहिए। ऑल्सो डियर स्टूडेंट, लाइन और प्लेन पे भी मैंने 4 घंटे का एक कंप्लीट लेक्चर सीरीज दे रखा है, आपको उसे चेकआउट करना है। नेक्स्ट वीडियोस में मैं सारी लिंक्स भी शेयर करूंगा, तो आप चिंता मत करिए। पार्ट 1 आपका अमेजिंग जाने वाला है दोस्तों। आप देख पा रहे हो, अगर आप टाइमिंग कैलकुलेट करो सो 7 चैप्टर इंटू 3 घंटे, मतलब 21 घंटे में आप तैयारी कर सकते हैं आराम से। 2 दिन में आप आराम से मैथ्स कंप्लीट कर सकते हो। और अगर आपने पहले पढ़ रखा है तो जो टॉपिक आप वीक है सिर्फ आप वही देखना। देखिए लीनियर प्रोग्रामिंग में मैंने ऑलरेडी आपको बताया है कि जो ग्राफिकल मेथड है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उस पर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, 15 से 20 मिनट में मैंने पूरा मेथड सिखाया हुआ है, do check it out. दोस्तों अब पार्ट 2 की जहां तक बात चल रही है, देखिए डेरिवेटिव्स में क्या क्या जरूरी है मैं आपको बता देता हूं। पहले तो आप फॉर्मूलाज कर लो, फिर आप टाइप्स कर लो, उसके बाद आता है चेन रूल, ठीक है। इसके बाद आपको टाइप वाइज सॉल्विंग करनी है, क्योंकि टाइप्स आते हैं तो डेरिवेटिव आ जाएगा। इस पे भी मैं ऑलरेडी सारे लिंक्स आपको शेयर करके रखूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, so do check it out. Also AOD में बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं रिमूव किए हुए हैं, आपको वो स्किप कर देने हैं। देखिए आपको सीक्वेंस से ही जाना है। If you complete the derivative then only you can solve application based on derivative. इस पे मैंने कंप्लीट रिवीजन सीरीज चलाई हुई है, आप उसको ज़रूर चेकआउट करिए। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने शेयर करे हैं। अगर आप चाहते हो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से आने वाले हैं मैं आपको शेयर कर दूं, तो वो भी मैं शेयर करने को तैयार हूं। उसके बाद आता है इंडेफिनाइट इंटीग्रेशन। इसमें आते हैं सबसे पहले फॉर्मूलाज, फिर आते हैं रूल्स और फिर आते हैं टाइप्स। देखिए if you think कि आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जिसकी तैयारी कुछ भी नहीं हुई है, तो आप इंटीग्रेशन लास्ट में कर सकते हो। Priority is part 1, derivative and AOD, ये काफ़ी आसान चैप्टर है, ठीक है। इसके बाद आता है डेफिनेट इंटीग्रेशन, इसी का ये कंटिन्यूएशन है। इसमें भी आ जाते हैं फॉर्मूला, रूल्स और types, so do check it out. मैंने इस पे ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं गाइज, 1 से 2 बार मैंने पढ़ाया हुआ है, सो बिल्कुल आप इसको तैयारी करिए। एप्लीकेशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन में देखिए एरियाज के कॉन्सेप्ट है, सो क्वेश्चंस तो ज़्यादा है नहीं, सारे क्वेश्चन का आप सॉल्व कर सकते हो with the help of concept जो हमने प्रीवियसली ऑलरेडी बना रखे हैं। सो कॉन्सेप्ट के लेक्चर आप प्लेलिस्ट से जाके जरूर चेकआउट करिए। देखिए डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है, डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन अगर आपको दोनों आते हैं तो ही आपको डिफरेंशियल इक्वेशन आएगा। अब मेरा आपसे पर्सनल सजेशन तो एक ही है कि अगर आपको इंटीग्रेशन आता है तो ही इस टॉपिक पे आप स्विच कर सकते हो, अगर आपका कुछ भी नहीं पढ़ाई हुआ है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। डिफरेंशियल इक्वेशन के कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स होते हैं जो कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके ज़रूर चेकआउट करिए। <clears throat> उसके बाद आता है प्रोबेबिलिटी एंड बाइनोमियल। देखिए दोनों काफ़ी इजी टॉपिक है, थोड़ा सा इंटीग्रेशन का यूज़ है। मुझे लगता है आपको बेसिक्स तो आता ही होगा, फिजिक्स में आपने पढ़ रखा है डेफिनेट इंटीग्रेशन, इनडेफिनेट इंटीग्रेशन, थोड़ा थोड़ा तो आपको आता ही होगा, तो उसमें उतना ही है इंटीग्रेशन। बाकी दोनों टॉपिक्स ईजी हैं, स्कोरिंग है, एग्जाम में आपका अच्छा स्कोर ला सकते हैं। सो ओवरऑल हमारा जो फोकस होना चाहिए, अगर आपकी पढ़ाई लिमिटेड हुई है, so first priority is part 1। आप विद इन 2 डेज रिविजन कर सकते हो। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है डेरिवेटिव एंड इंटीग्रेशन, ये दोनों बहुत ही स्कोरिंग है। मैंने सारे वीडियो लेक्चर बना रखे हैं, आप उनको ज़रूर चेकआउट करिए, आपका स्कोर डेफिनेटली इंप्रूव होगा। So all the best guys. मैं सारे रिविजन लेक्चर्स लेने वाला हूं ऑन अनअकैडमी, जहां पे हम क्विज भी कंडक्ट करेंगे और आपके साथ बाकी बच्चे भी कम्पीट करेंगे। सो रिविजन लेक्चर हम अनअकैडमी पे लेने वाले हैं, बने रहिए हमारे साथ। See you, take care and God bless you all. Thank you so much.